हम बात कर रहे हैं एनएलसी इंडिया लिमिटेड की। आज के दिन की बात करें तो ऑलमोस्ट एक परसेंट तक की गिरावट के साथ स्टॉक में हमको क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। हम देख सकते हैं स्टॉक ने बाउंस बैक तो दिखाया था हमको ऑलमोस्ट 255 के लेवल से बाउंस बैक दिखाया था, 290 के आसपास रिजेक्शन लेकर गिरावट आई, अगेन वहाँ से हमको रिवर्सल देखने के लिए मिला। लेकिन इससे पहले जहाँ रिजेक्शन फेस किया था, सेम रिजेक्शन फेस करने के बाद गिरावट आई तो अपना रिसेंट लो ब्रेकडाउन करते नज़र आया। हालांकि अभी तक इस लो को ब्रेकडाउन नहीं किया है जहाँ से इससे पहले सपोर्ट लिया था। लेकिन इसके ट्रेंड को देखो दोस्तों, एक जंप आई, गिरावट, अगेन जंप, इस हाई को ब्रेकआउट नहीं किया, अगेन गिरावट, गिरावट के साथ बाउंस बैक हुआ था तो इस हाई को ब्रेकआउट नहीं किया, रिजेक्शन लिया और लो ब्रेकडाउन करते नज़र आ रहा है। यहाँ से देख, देख सकते हैं जब 290 के आसपास से रिजेक्शन लिया था तो बड़ा फॉल हमको लगातार बड़ी गिरावट देखने के लिए मिली थी। हम देख सकते हैं लगातार रेड कैंडल देखने के लिए मिल रही और अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर ही 260 के लेवल पर सपोर्ट लिया। यहाँ से जंप के बाद रिजेक्शन ले रहा है, तो अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन कर जाता है, जैसा कि चार्ट पैटर्न हमने देखा कि हाई को आपने ब्रेकआउट, ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है, रिजेक्शन लेकर गिरावट दिखा रहा है, तो जंप के बाद रिजेक्शन लिया है। अगर इस लो को 260 के लेवल को ब्रेकडाउन कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा ये जो लेवल है 255 का लेवल, जहाँ से इससे पहले स्टॉक ने रिकवरी दिखाई थी और ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर इस लेवल को 255 के लेवल को ब्रेकडाउन कर गया है स्टॉक 255 के लेवल को, तो वैसी कंडीशन में जहाँ से बड़ी गिरावट के साथ बाउंस बैक किया था 240 का लेवल, यहाँ तक का भी फिर फॉल एनएलसी इंडिया दिखा सकता है। लेकिन अब अगर यहाँ से स्टॉक बाउंस बैक करता है, जंप आता है, तो इमीडिएट टारगेट 280 का लेवल रहेगा। हालांकि रेजिस्टेंस है, लेकिन ब्रेकआउट कर गया तो मेजर रेजिस्टेंस फेस करेगा इस हाई के आसपास 288, 290 का लेवल। इस लेवल का ब्रेकआउट फिर इम्पोर्टेंट रहेगा और अपसाइड के लिए और रिकवरी के लिए। तो 288, 290 इसका मेजर रेजिस्टेंस रहने वाला है, जहां से हमको दो दफ़ा गिरावट देखने के लिए मिली और दूसरी दफ़ा बड़ी सेलिंग दिखाई थी। तो जब तक इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं करता और इसके ऊपर सस्टेन नहीं होता, तब तक बड़ा अपसाइड, बड़ी रिकवरी नज़र आना मुश्किल है। अगर बाउंस बैक करके इस लेवल को ब्रेकआउट कर गया तो फिर 300 और 320 तक का भी फिर जंप हमको एनएलसी इंडिया दिखा सकता है। लेकिन फ़िलहाल इस पर हमको नज़र रखनी है क्योंकि स्टॉक लो और लो चार्ट पैटर्न हमको दिखा रहा है। तो जंप के बाद गिरावट आ रही है, अगर इस लो को ब्रेकडाउन कर जाता है तो और गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। वीडियो education purpose के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं दे रहे।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।